नमस्कार, welcome to study 24। दोस्तों, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से सिमुलतला आवासीय विद्यालय के लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, जिसमें कक्षा छः के लिए एडमिशन होती है। आपको पता ही है, हर साल कक्षा छः में एडमिशन लिया जाता है, जिसके लिए एग्ज़ाम लिया जाता है और ऑनलाइन फॉर्म भी भरवाया जाता है। तो सत्र 2021-22 के लिए ये नामांकन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, जो कि आज से ही आप ऑनलाइन कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आज से ही आप आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इसमें सारा डिटेल दिया गया है। सीटों की संख्या हो गया, एग्जाम पैटर्न हो गया, एग्जाम सिलेबस हो गया, सारा कुछ दिया गया है। तो मैं आपको सारा कुछ दिखाऊंगा। इससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर कर दें। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया गया है पेपर वन, पेपर टू, यानी मुख्य परीक्षा और प्रारंभिक परीक्षा दोनों का यहाँ पे सिलेबस वगैरह दे दिया गया है। और यहाँ जो आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मैं ऑनलाइन एप्लीकेशन का ऑनलाइन वेबसाइट खोल चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, एप्लीकेशन कर को भरने के लिए यहाँ पे व्यू लॉगिन पे क्लिक करना होगा। ये बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे सॉरी यहाँ पे देख सकते हैं एंट्रेंस एग्जाम के लिए दिया गया है लिंक, ठीक है। तो इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद ही देखिए यहाँ पे आपका ऑनलाइन पोर्टल जो है देख देख सकते हैं दिया गया है। ऑनलाइन पोर्टल पच्चीस नौ से पाँच दस दो हज़ार बीस तक खुला रहेगा, जिसमें आप आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे डेट वगैरह देखिए दे, दे दिया गया है। प्राइमरी जो आपका प्री एग्ज़ाम होगा वो सत्रह बारह दो हज़ार बीस संभावित रखा गया है, एक बजे से साढ़े तीन बजे तक। और मेन एग्ज़ाम जो होगा आपका वो होगा इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस को फर्स्ट शिफ्ट में दस बजे से साढ़े बारह बजे तक और सेकंड शिफ्ट में दो बजे से साढ़े चार बजे तक। ये एग्ज़ाम एग्ज़ाम का डिटेल दिया गया है। तो इस इसको जानने से पहले मैं आपको सारा कुछ डिटेल दिखा दूंगा। यहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते ही यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर वगैरह डालकर रजिस्ट्रेशन करना होता है। देखिए यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है उसे सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका ब्लॉक है उसे सेलेक्ट कर लें। मोबाइल नंबर डालिए, मोबाइल नंबर पासवर्ड डालिए, पासवर्ड बनाना होगा आपको। तो यहाँ पे ये आपको अभी नहीं करना है। सबसे पहले न्यू यूज़र जो आपको है यहाँ पे क्लिक कर देना है। न्यू यूज़र पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखिए डिटेल दिखाई देगा। देखिए ये जो है आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, इसे भरना होता है, ठीक है। यहाँ पे सारा कुछ भरना है। देखिए यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ब्लॉक सेलेक्ट करना है, एप्लीके एप्लीकेंट का नाम डालना है, फादर नेम डालना है, मदर नेम डालना है, जेंडर, आधार नंबर, परसेंटेज, अगर आप दिव्यांग है तो दिव्यांग का परसेंटेज, कैटेगरी, जो आप अगर दिव्यांग है तो उसका प्रकार जो है वो आपको डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, यही सब सारा डिटेल यहाँ पे डाल देना है सारा कुछ, और रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद कुछ डिटेल और हैं जो आपको एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह जमा करना है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ कितना कितना लगेगा आपका एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह। तो सारा प्रक्रिया पहले जान लेते हैं।
आवेदन करने से पहले आपको पूरी डिटेल पता होनी चाहिए तो आवेदन करना आसान होता है। तो डिटेल देखिए यहाँ पे दिया गया है। सीटों की संख्या की बात करें तो दोस्तों साठ सीटें, साठ साठ एक सौ बीस सीटें हैं, जो कि साठ सीटें गर्ल्स के लिए हैं और साठ सीटें जो है बॉयज़ के लिए रखे गए हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सीटों की संख्या कैटेगरी वाइज दिया गया है, आप देख सकते हैं, देख सकते हैं। और उसके बाद देखने के बाद यहाँ देखिए नीचे आपका जो डिटेल दिया गया है परीक्षा शुल्क वगैरह के बारे में, तो यहाँ पे देखेंगे परीक्षा आवेदन पत्र सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से प्राप्त किए जाएंगे, यानी आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। और आप ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र में परीक्षा शुल्क जो है आपका पच्चीस नौ से पाँच दस दो हज़ार बीस के बीच में जमा कर देना है, जो कि आप देख सकते हैं जनरल, आर्थिक रूप से कमज़ोर यानी ई डब्ल्यू एस, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है। और वहीं अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए पचास रुपये आवेदन शुल्क रखा गया है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए जो मैंने आपको वेबसाइट अभी दिखाया था खोलकर, ये वेबसाइट है बिहार बोर्ड डॉट ऑनलाइन पे जाकर आप अपना आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। और डिटेल जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको रजिस्ट्रेशन वगैरह करना है यहाँ पे दिखाया गया है। ओटीपी के बारे में बताया गया है कि ओटीपी आपको भेजा जाएगा मोबाइल नंबर पे, वो आपको डालना है। तो इसे छोड़ देते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको रंगीन पासपोर्ट, रंगीन फ़ोटो चाहिए, छात्र छात्रा का रंगीन फ़ोटो और स्कैन किया हुआ हस्ताक्षर जो कि आपको अपलोड करना होगा। पचास से सौ के बी के बीच में आपका फ़ोटो वगैरह होना चाहिए। और यहाँ पे देखेंगे बैकग्राउंड फ़ोटो, फ़ोटो का जो बैकग्राउंड होगा वो प्लेन वाइट होना चाहिए या फिर लाइट ग्रीन होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आगे नीचे देखते हैं परीक्षा शुल्क का भुगतान आपको ऑनलाइन माध्यम से debit card, credit card, net banking के माध्यम से भुगतान कर सकते हैं। और देखिएगा आपका एडमिशन हो उसके लिए चयन के लिए परीक्षा दो चरणों में संचालित होगी। जिनका एडमिशन होगा उनको पहले एग्ज़ाम देना होता है, आपको पता होगा दो एग्ज़ाम लिया जाता है, प्री और मेंस एग्ज़ाम देना पड़ता है, जिसके लिए आप देख सकते हैं निर्धारित अंकों की संख्या दिया गया है। कुल 150 अंकों की परीक्षा संचालित होगी एवं प्रत्येक प्रश्न पत्र का प्रश्न एक अंक का होगा। परीक्षा की अवधि ढाई घंटे ढाई घंटे की होगी। प्रारंभिक प्रवेश परीक्षा में चयनित अभ्यर्थी ही मुख्य परीक्षा में सम्मिलित हो पाएंगे। तो प्री एग्जाम में जो पास करेंगे वही मेंस एग्जाम देंगे, और जो मेंस एग्जाम पास करेंगे, जैसा देख सकते हैं प्रथम पाली में आपका डेढ़ सौ अंकों का सौ, डेढ़ सौ अंकों में सौ अंक गणित खंड दीर्घ उत्तरीय प्रश्न प्रकार का होगा एवं तथा पचास अंकों की बौद्धिक क्षमता यानी रीजनिंग से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये आपका मेंस एग्जाम का हो गया, ठीक है। परीक्षा ये भी ढाई घंटे की होगी। और सेकेंड शिफ्ट में आपका डेढ़ सौ अंकों का फिर से एक पेपर होगा, जिसमें आपको हिंदी से चालीस क्वेश्चन होंगे, अंग्रेजी से चालीस अंक होंगे और विज्ञान से चालीस अंक के, और सामाजिक विज्ञान के खंड से तीस अंकों की परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम लिया जाएगा, जिसकी समय अवधि जो होगी ढाई घंटे की ये भी होगी। तो इतना लंबा परीक्षा लिया जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलेबस जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है, ये प्री एग्ज़ाम का हो गया और ये मेंस का हो गया। तो देख लीजिएगा, यहाँ पे देख लिया होगा, देख लिए होंगे आप लोगों। और यहाँ पे आप नीचे देखेंगे तो और कुछ दिया गया है, यहाँ पे अब कुछ विशेष नहीं दिया गया है। मैं आपको और भी जानकारियाँ है जो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ईमेल आईडी वगैरह है, अगर आपको दिक्कत होती है फॉर्म भरने में तो ईमेल करके जानकारी ले सकते हैं। मैं आपको और इम्पोर्टेंट जानकारी जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट होता है उम्र। इसमें उम्र कितना होना चाहिए ये जानकारी होना बहुत अनिवार्य है। तो यहाँ पे आप देखेंगे आवेदन के लिए क्या है योग्यता, तो यहाँ पे दिया गया है छात्र छात्राओं की उम्र 1 अप्रैल 2021 को कम से कम 10 वर्ष और अधिकतम 12 वर्ष होनी चाहिए, यानी 10 साल से 12 साल के बीच होना चाहिए अप्रैल 2021 में। ठीक है, इस नामांकन प्रक्रिया में उन्हीं विद्यार्थियों को शामिल किया जाएगा जो बिहार के किसी मान्यता प्राप्त विद्यालय में पाँचवीं कक्षा के विद्यार्थी हों, यानी रजिस्टर्ड स्कूल, चाहे वो सरकारी हो या प्राइवेट हो, रजिस्टर्ड स्कूल वाले ही आपका इसमें आवेदन कर पाएंगे बच्चे, लेकिन पाँचवीं में वो पढ़ रहा हो। और जो आप आवेदन करते हैं उस आवेदन को आपको प्रिंट आउट ले लेना है। प्रिंट आउट को लेने के बाद अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन भरे गए फॉर्म को प्रिंट लेकर स्कूल के प्राचार्य प्रिंसिपल से अग्रसारित यानी अटेस्टेड कराना होगा। नामांकन के लिए चयन होने पर उसी कॉपी को डीओ से अग्रसारित कराकर यानी अटेस्टेड कराकर सिमुलतला स्कूल के प्राचार्य को पास जमा करना होता है। तो ये है प्रक्रिया। आपको जो आवेदन करेंगे उसका प्रिंट आउट ले लीजिए, प्रिंसिपल से सिग्नेचर करवा के रख लीजिए। और जब अगर दोनों एग्ज़ाम पास कर लेता है बच्चा तो उस फॉर्म को ले जाकर डीओ कार्यालय से अटेस्टेड करवाकर सिमुलतला आवासीय विद्यालय में जमा करना होता है। बाकी सिलेबस के बारे में मैंने आपको दिखाई दिया है कौन कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन वगैरह आएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रारंभिक परीक्षा में आपका हिंदी में 30 क्वेश्चन होंगे, विज्ञान में 25, सामाजिक विज्ञान में 25, गणित में 40, अंग्रेजी में 30। और वहीं मुख्य परीक्षा मेंस में आप देख सकते हैं दो पेपर होता है, मेंस में दो पेपर होता है। गणित के लिए 100 क्वेश्चन होते हैं, 100 अंकों के लिए, बौद्धिक क्षमता यानी रीजनिंग के लिए 50 क्वेश्चन होते हैं। और वही सेकेंड सेकंड शिफ्ट में हिंदी के 40, अंग्रेजी के 40, विज्ञान के 40 और सामाजिक विज्ञान के 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये था सिलेबस वगैरह का डिटेल, मैंने आपको सारा कुछ दिखा दिया है और ज़्यादा कुछ है भी नहीं।
और अगर आपको विशेष जानकारी चाहिए इस परीक्षा से संबंधित तो आप यहाँ पे इस नंबर पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब अब अंतिम में मैं आपको ये फॉर्म जो दिखा रहा हूँ एंट्रेंस एग्ज़ाम का, तो यहाँ पे आपको सारा कुछ डिटेल भर देना है जैसा कि दिखाया गया है। रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, ठीक है। और मैं इसका लिंक दे दूंगा जहां से आप डायरेक्टली ओपन कर पाएंगे। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप आसानी से खोल सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए, वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।